सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को दबाइए हमारी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। यह कहना गलत नहीं होगा कि भारतीय क्रिकेट टीम दुनिया के बेहतरीन टीमों में से एक है। शुरू से लेकर अब तक भारतीय क्रिकेट टीम में बहुत से क्रिकेटर्स डेब्यू किए और कुछ लोगों ने अपने क्रिकेट करियर को अलविदा भी कह दिए, लेकिन टीम में कुछ ऐसे भी क्रिकेटर्स आए जिन्होंने अपने शानदार प्रदर्शन के बदौलत सिर्फ भारत में ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया में अपना जलवा बिखेरा और फैंस के दिल में जगह बनाई। उन्हीं क्रिकेटर्स में से एक नाम भारतीय क्रिकेट टीम के पूर्व कप्तान महेंद्र सिंह धोनी का भी आता है। धोनी ने न सिर्फ अपनी बल्लेबाजी और शानदार विकेट कीपिंग से बल्कि टीम की कप्तानी करके बड़ी बड़ी उपलब्धियां हासिल की, लेकिन धोनी की बढ़ती उम्र और उनके खेल के गिरते स्तर को देखते हुए भारतीय चयनकर्ता धोनी के लिए विकल्प की तलाश करना शुरू कर दिए है। हालांकि यह बहुत मुश्किल है कि कोई विकेटकीपर धोनी जैसा मिले और टीम में फिनिशर की भूमिका निभा सके, लेकिन भारतीय क्रिकेट टीम में एक ऐसा भी विकेटकीपर मौजूद है जिसकी कई अच्छी आदतें धोनी से मिलती जुलती हैं। अपने शानदार प्रदर्शन के बदौलत भारतीय टेस्ट टीम में अपनी जगह पक्की करने वाले रिद्धिमान साहा बिल्कुल पूर्व भारतीय कप्तान महेंद्र सिंह धोनी जैसी शानदार विकेट कीपिंग करते हैं। टेस्ट क्रिकेट में साहा छप्पन कैच और दस स्टंप कर चुके हैं। कुछ दिनों पहले टेस्ट क्रिकेट टीम के विकेटकीपर रिद्धिमान ने एक बयान जारी किया था, जिसमें उन्होंने कहा कि चतुराई भरी विकेट कीपिंग करना उन्होंने महेंद्र सिंह धोनी से सीखा है। जहां दुनिया भर के विकेटकीपर स्लेजिंग करके बल्लेबाजों का ध्यान भटका कर उन्हें आउट करने का हथियार बनाते हैं, वहीं भारतीय टेस्ट क्रिकेट टीम के स्टार विकेटकीपर रिद्धिमान साहा का मानना है कि महेंद्र सिंह धोनी की तरह वह भी क्रिकेट मैदान में जुबानी जंग नहीं करते हैं। क्या रिद्धिमान साहा भविष्य में महेंद्र सिंह धोनी बन सकते हैं? कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। इसी तरह की बेहतरीन खबरों के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए।